मनिपूर से हम महराष्टा गए और रास्ते में हजारों युवाओं ने कम्प्लेन की थी कि हिंदुस्तान में नौन स्टॉप पेपर लीक होते हैं और आज आप सब को मालुम है कि नीट पेपर एंड युजीसी एनिटी के जो पेपर्स हैं वो लीक होए हैं और एक कैंसल भी होआ है कहा जा रहा था कि नरेंद्र मोदी जी ने युकरेन की लड़वाई रोक दी थी मतब एक और देके जो रूस और युकरेन के बीच में लड़ाई चल रही थी उसको रोक दिया था ब्रेक लगा दी थी इसरेल और गाजा के बीच में जो लड़ाई चल रही थी उसको भी नरेंद्र मोदी जी ने रोक दिया था मगर किसी ना किसी कारण जो हिंदुस्तान में पेपर लीक हो रहे हैं उसको नरेंद्र मोदी रोक नहीं पा रहे हैं या रोकना नहीं चाहते हैं नुकसान स्टूडन्स का होता है जो हिंदुस्तान के स्टूडन्स है मैं जानता हूँ कि आप इन एक्जैम्स के लिए महीनों, सालों काम करते हो यह आपका फ्यूचर है और आपके फ्यूचर से खिलवार किया जा रहा है मध्यप्रदेश में व्यापम हुआ और अब उस व्यापम को नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार पूरे देश में फैलाने का काम कर रही है मैं इंस्टिटूशनल कैप्चर की बात करता हूँ मीडिया की बात करी अलग-लग हिंदुस्तान के जो संस्ता है उनकी बात की यही एजुकेशन इंस्टिटूशन में हो रहा है पेपर लीग का कारण है कि सारे के सारे वाइस चांसलर्स एजुकेशन सिस्टम को बीजेपी के लोगों ने उनकी पेरंट और्गनाइजेशन ने कैप्चर कर रखा है जब तक यह कैप्चर रिवर्स नहीं किया जाएगा तब तक पेपर लीग चलता जाएगा इस कैप्चर को फसिलिटेट नरेंदर मोधी जी ने किया है और यह एक एंटी नैशनल एक्टिविटी है क्योंकि यह देश का भविश्य है और इससे हिंदुस्तान के यवाव को स्ट्यूडन्स को जबरदस चोट पड़ती है इंक्वाईरी चल रही है एक को आपने कैंसल कर दिया है अब पता नहीं दूसरे को कैंसल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा पर कोई ना कोई तो इसके लिए जिम्मेदार है और उनको एक दम पकड़ा जाना चाहिए और उन पे आक्शन लिया जाना चाहिए आपके कोई सवाल हो